वेलकम बैक, इस कुश्चन में बुला है, आउट अप दीस कंपाउंड, कौन हाइट्रो कारबन में कनवर्ट हो जाएगा, जब हम लोग जिन्क, अमलगम और कौन्ग, एचियल यूज़ करेंगे हैं। तो देखो इसमें एक कॉंसेप्ट क्या है, इसमें कॉंसेप्ट यह है, कि यह जो रियेजेंट आप देख रहे हैं न, दिस रियेजेंट किस रियाक्षन का है, यह क्लेमेंशन रियाक्षन का है, क्लेमेंशन रियाक्षन के लिए यह रियेजेंट यूज होता है, अब यह क्लेमेंशन रियाक्षन होता क्या है, यह होता है कि aldehyde R ketone कहां convert हो जाएगा alkane में पर एक्जामपल RC11OH RC11R इन में से किसी में में इसमें आप दे दीजे इसमें आप दे दीजे यह वाला रही है zinc amalgam and HCR तो आपको R CH2 CH3 और RCH2R यह लेंगे तो यह मिलेगा यह लेंगे तो यह मिलेगा तो यह zinc amalgam कौन किसील क्या करेगा aldehyde R ketone को alkane में बदलता है यह concept यूज़ करना है तो हम लोग को पता करना है कि यहाँ पर aldehyde R ketone कौन हो तो देखो पहला option दिया है butane 2-one so this is butane 2-one इसमें जब आप zinc amalgam और कौन केज़ सील लेंगे तो क्या मिलेगा आपको alkane मिलेगा अभी बता है क्लेमेंशन में aldehyde R ketone इसमें convert हो जाता यह क्लेमेंशन रिएजेंट है तो आपको मिलेगा CH3 CH2 CH3 मिलेगा clear रही है तबनों का आंसर होगा butane 2-one में जब zinc amalgam कौन केज़ सील देंगे तो आपको hydrocarbon मतलब alkane मिलेगा ठैंक्यू